बहुत ही आसान तरीके से मेरा Facebook Page पर ओरिजिनल कंटेंट अपलोड करके मेरा 60,000 मिनट watchtime को कंप्लीट करके Facebook Page को मोनेटाइज करवा लिया। 60,000 मिनट watchtime बहुत जल्दी जैसे कंप्लीट हुआ वैसे फॉलोअर्स भी complete, policy issue, live in eligible country, सब प्रॉब्लम को खत्म करके मेरा पेज को मैंने मोनेटाइज किया। दोस्तों अगर आप भी अपना Facebook Page का watchtime को कंप्लीट करवाना चाहते हो तो मेरा ये प्रोसेस के बारे में आप जान लो कि कैसे मैं अपना Facebook Page का, मेरा जो Facebook Page है Tech Wala, वहाँ पर 60,000 मिनट watchtime को मैंने कैसे कंप्लीट किया और कैसे काम किया, शुरू से आज तक मैं कैसे काम करता हूँ सब कुछ मैं बताऊंगा। क्योंकि बहुत सारे क्रिएटर्स का जो रिक्वेस्ट है, भैया मुझे बता दो कि आप अपना Facebook Page का watchtime 60,000 मिनट को कैसे कंप्लीट किया, कैसे आप अपना Facebook Page को मोनेटाइज किया। दोस्तों मैं प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। दोस्तों इस वीडियो पर मैं बताने वाला हूँ कि कैसे मैंने अपना Facebook Page का watchtime को कंप्लीट किया। अगर आप भी इस तरीके से काम करोगे तो आपका भी watchtime complete हो जाएगा और आप भी मेरे तरह facebook पर ओरिजिनल कंटेंट अपलोड करके facebook से कमा सकते हो, Adsonreels से भी और facebook In Stream Ads और अदर्स जो monetization टूल्स है सबसे। दोस्तों वीडियो के मेन टॉपिक पर चलते हैं। आप लोग जानते हो कि मेरा जो Facebook Page है उसका नाम है Tech Wala, आदर्श पेजेस है, लेकिन मेरा जो Tech Wala Facebook Page है वहाँ पर मैं ओरिजिनल कंटेंट को अपलोड करता हूँ और ओरिजिनल कंटेंट अपलोड करके facebook पर रीच पाना या facebook पर वायरल होना, watchtime को कंप्लीट करना, फॉलोअर्स बढ़ाना बहुत ही मुश्किल होता है, लेकिन मैंने किया और वही जो सीक्रेट है वही मैं इस वीडियो पर शेयर करने वाला हूँ। कुछ पॉइंट्स है, इस पॉइंट्स को अगर आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करोगे तो आसानी से आप भी कंप्लीट कर पाओगे। एक बात, आप लोग वीडियो को ठीक से देखो, शुरू से अंत तक बिना स्किप किए देखो। आप लोग वीडियो को ठीक से देखते नहीं हो, इसलिए आपको जो सीक्रेट है उसके बारे में पता नहीं चलता है। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को शुरू से अंत तक बिना स्किप किए देखो, हो सके तो वीडियो में मैं जो भी पॉइंट्स बताऊंगा उसको नोट कर लीजिएगा। तो नंबर वन, पहले मैं अपना Facebook Page का कंटेंट को सेट किया कि facebook पर मुझे क्या अपलोड करना है, कंटेंट क्या होगा। तो उस कंटेंट को मैंने पहले सिलेक्ट किया कि मैं इस टॉपिक पर मैं काम करूंगा। मेरा जो वीडियोस है वो facebook इसके ऊपर होगा और facebook रिलेटेड कंटेंट ही मैं अपलोड करूंगा। आप अपने हिसाब से अपलोड कर सकते हो, animation, movies, movie clips, videos, blog, cooking videos, कुछ भी अपने हिसाब से आप अपलोड करो जो आप पसंद करते हो या जो आप बना सकते हो। उसके बाद नंबर टू मैंने सिलेक्ट किया कि मुझे क्या अपलोड करना है, रील्स या लॉन्ग वीडियो। तो आपको भी ऐसे सिलेक्ट करना होगा, आपको शुरू कैसे करना है, रील्स से या लॉन्ग वीडियो से। मैंने तो रील्स और लॉन्ग वीडियो दोनों से ही शुरू किया था, लेकिन मेरा जो फर्स्ट वीडियो था वो एक लॉन्ग वीडियो था और एनिमेशन टेक रिलेटेड वीडियो था। तो आप भी शुरू करो, लेकिन मैं कहूँगा कि आप रील्स से शुरू करो, क्योंकि आप ज़्यादा व्यूज़ चाहते हो, शुरू दिन से ही आप रीच पाना चाहते हो तो रील्स से शुरू करो, रील्स का रीच शुरू दिन से ही मिल जाएगा।
लॉन्ग वीडियो का रीच मिलेगा इसका कोई गारंटी नहीं है, लेकिन रील्स का रीच ज़रूर मिलेगा। नंबर थ्री पर आपको ये चूज़ करना होगा कि आपका टाइम कौन सा होगा, कौन से टाइम में आप वीडियो को अपलोड करोगे, यानी कि पब्लिश करोगे, आपका ऑडियंस कौन से टाइम में आपके वीडियो को देखेगा। तो शुरू शुरू में तो आपको पता नहीं चलेगा कि कौन सा टाइम आपके लिए सही होगा। तो शुरू से आप सुबह से शुरू करो, सुबह आठ बजे के बाद से वीडियो को अपलोड करना शुरू करो। लगातार सात दिन आप आठ बजे वीडियो दो या ग्यारह बजे वीडियो दो या दोपहर को दो, शाम को दो, आप एक टाइम सिलेक्ट कर लो आपको कब वीडियो को अपलोड करना है, पब्लिश करना है, एक फिक्स्ड टाइम आप सिलेक्ट कर लो। तो उससे क्या होगा, facebook को पता चलेगा कि ये आदमी, ये पर्सन, ये क्रिएटर इस टाइम पर वीडियो को अपलोड करते हैं, तो चलो इसको बूस्ट दे दो। तो ये भी एक कैटेगरी है और मैंने भी ऐसे ही काम किया था, एक टाइम को मैंने सिलेक्ट किया था। पहले मैं सुबह में वीडियो को अपलोड किया करता था, सुबह दस बजे से ग्यारह बजे के बीच में। तो आप भी एक टाइम फिक्स कर लो। नंबर फोर, आपको क्या बनाना होगा, किस टाइप का कंटेंट को बनाना होगा। आपने तो टॉपिक को चुन लिया, नीश को चुन लिया, कैटेगरी क्या सब कुछ चुन लिया, लेकिन आपको ये देखना होगा कि आपका जो कंटेंट है क्या वो शेयरेबल है, क्या वो एंगेजिंग है। शेयरेबल कंटेंट मतलब आपका कंटेंट कुछ इंपॉर्टेंट कंटेंट होगा, लोग देखेंगे, सिर्फ देखेंगे नहीं, वो लोग उस वीडियो को देखने के बाद शेयर भी करेंगे, तो वो हुआ शेयरेबल कंटेंट। इससे फ़ायदा क्या होगा, जैसे आपका वीडियो facebook तो आपको रीच दे ही रहा है, साथ में आपका ऑडियंस भी आपको रीच देगा। क्या होगा, आपका कंटेंट अच्छा हुआ तो लोग उसको शेयर करेंगे, जब शेयर करेंगे तो एक एक्स्ट्रा बोनस मिलेगा, उससे आपका भी फ़ायदा होगा, जो शेयर कर रहे हैं उसका भी फ़ायदा होगा, क्योंकि facebook इसी तरीके से काम करते हैं। उसका फ़ायदा क्या होगा, अगर आप मेरे वीडियो को शेयर करोगे तो इससे आपका फ़ायदा क्या होगा facebook पर, इससे फ़ायदा होगा कि आपका जो ऑडियंस है उस वीडियो को आपका ऑडियंस भी देखेंगे, तो उससे आपका फॉलोअर्स बढ़ने का चांस भी रहेगा। तो शेयरेबल कंटेंट बनाओ। और एंगेजिंग मतलब जो वीडियो को देखने में मज़ा है, लोग देखेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, comment करेंगे, कुछ भी करेंगे, लोग वीडियो को अंत तक देखेंगे, समझेंगे, यानी कि वीडियो बोरिंग नहीं होना चाहिए। तो ये भी आपको याद रखना पड़ेगा, याद रख के ही आपको काम करना होगा। नंबर फाइव, उसके बाद मैंने क्या किया था, मैंने थंबनेल को लगाना सीखा। थंबनेल लगाना मुझे आता था, मैं यूट्यूब पर वीडियोस बनाता था, facebook पर भी बनाता था, लेकिन पहले मैं थंबनेल अपलोड नहीं करता था। तो बाद में मैंने क्या किया, थंबनेल लगाना भी शुरू किया कि चलो देखते हैं facebook पर थंबनेल लगाने से क्या होता है और नहीं लगाने से क्या होता है। तो फ़र्क नज़र आया, कभी व्यूज़ ज़्यादा आता था, कभी नहीं आता था, कभी ज़ीरो भी आता था। तो ऐसा नहीं कि शुरू दिन से आपके वीडियोस में लाखों व्यूज़ आएगा, एक भी हो सकते, दो भी हो सकते, बीस भी हो सकते। शुरू शुरू में मेरे वीडियोस में व्यूज़ आता था दो, तीन, चार, पाँच ऐसे करके व्यूज़ आता था कि या पर व्यूज़ आए या ना आए मुझे फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो इसी तरीके से आपको भी काम करना पड़ेगा। आप यूट्यूब पर काम करो या दूसरे पेज पर काम करो, एक पेज बना लो जहाँ पर आपका ओरिजिनल कंटेंट होगा, व्यूज़ आए या ना आए फ़र्क नहीं होना चाहिए।
हाँ, एक दिन एक दिन रीच मिलेगा और बहुत जल्दी ही मिलेगा अगर मेरे टिप्स को फॉलो करके काम करते जाओगे तो। ये सीक्रेट आपको कोई नहीं बताएगा, मैं बता रहा हूँ कि मैं भी चाहता हूँ कि आप भी ग्रो हो जाओ और उसके बाद मुझे एक थैंक्स बोल देना, बस और कुछ नहीं चाहिए। और लास्ट पॉइंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नंबर सिक्स, कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी का मतलब क्या है पता है? यानी कि टाइम के मुताबिक लगातार काम करना, चाहे हफ्ते में सात वीडियो डालो या एक वीडियो डालो या दो वीडियो डालो, उसका जो टाइम ड्यूरेशन या गैपिंग सब कुछ सही होना चाहिए। आज एक वीडियो डाल दिया, कल चार वीडियो डाल दिया और अगले सात दिन कोई वीडियोस नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक रेगुलरिटी मेंटेन करो, वीडियोस को अपलोड करो, आपका व्यूज़ आएगा। हाँ, कभी कभार आपका भी मन डाउन हो सकता है, तो क्या किया जाए, कोशिश करना कंसिस्टेंसी को पकड़ के रखना। प्रॉब्लम सभी के साथ होता है और फेसबुक यूट्यूब के अलावा और भी आपका आदर्श काम है, घर का काम है, तो कोशिश करना कि आपका कंसिस्टेंसी मेंटेन हो। तो वीडियो वायरल होने का चांसेस ज़्यादा रहेगा क्योंकि उसका डेली रीच बढ़ेगा। जब डेली रीच बढ़ेगा तब वायरल जाएगा, जब वायरल जाएगा तब फॉलोअर्स watchtime सब कुछ कंप्लीट होगा और वहाँ पर ओरिजिनल कंटेंट तो आप अपलोड कर रहे हो तो उसके वजह से कभी पॉलिसी इश्यू का प्रॉब्लम नहीं आएगा और आप आगे बढ़ते जाओगे, आपका भी पॉपुलैरिटी आएगा और आपका भी पेज मोनिटाइज होगा, सब कुछ कंप्लीट होगा, कभी भी कोई भी दिक्कत नहीं होगा। मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ कि आपका पेज मोनेटाइज होगा अगर ये तरीका को आप अप्लाई करोगे तो। हाँ, उसके अंदर ऐसा कुछ गलती मत करना जो फेसबुक बता रहा है। फेसबुक का पार्टनर और कंटेंट मेडिसिन पॉलिसी को फॉलो करके आगे जाना, नहीं तो बीच में आप बंद हो जाओगे। फेसबुक का पॉलिसी को कभी वायलेट यानी कि उसके अगेंस्ट मत जाना, उसके खिलाफ मत जाना। दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो और प्रूफ चाहते हो कि मेरा Facebook Page मोनेटाइज हुआ कि नहीं है तो मेरा जो Facebook Page है I am tech Wala, at the rate I am tech Wala, tech Wala, वहाँ पर जाओ, देखो और देख लो मेरा पेज मोनेटाइज है। वीडियो पर ऐड भी चलेगा और रील्स पर भी ऐड चलेगा। अधिक जानकारी के लिए ये मेरे साथ डायरेक्टली कांटेक्ट करने के लिए आप मेरे वेबसाइट पर जा सकते हो W W dot I am techwala dot com, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन से आपको मिल जाएगा। Thank you so much.